हेलो बच्चो आप सभी का अपनी चैनल केरिंग बच्पन में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज हम गड़ित्य कुछ कुछ पढ़ेंगे तो कुष्चन को स्टार्ट करते हैं पहला कुष्चन जो हमारा है हम इसके बाद डिसकसन करेंगे आज कि सबसे चोटी संख्या कौन सी होती है तो वुचिज़ स्मालेस्ट नंबर जींति हम पढ़ते हैं उसमें सबसे चोटी संख्या कौन सी होती है तो सबसे चोटी संख्या कौन सी हो सकती है और दस सिकंड के बाद हम उसका आंसर बताते हैं सबसे चोटी संख्या बताओ जहां से गिंति हम स्टार्ट करते हैं उस पर ध्यान लगाईए तो अब हम question का answer बताएं जा रहे हैं कि सबसे छोटी संख्या कौन सी है यानि सबसे smallest number कौन सा है तो जैसा कि सब भी लोग जान गए होंगे सबको याद आ गया होगा कि सबसे छोटी जो संख्या होती है वो एक होती है क्या होती है? एक, one जिसको कहते हो सबसे छोटी संख्या कौन सी होती है? one सबसे छोटी संख्या one कहते है one होती है जिसको की हिंदी में एक कहते है एक और इस तरह लिखते है तो सबसे छोटी संख्या हम जान गए सबसे छोटी संख्या कौन सी है? एक है आप बात करते हैं सबसे बड़ी संख्या के बारे में इसे सोटी संख्या होती है ऐसे हम बड़ी संख्या के बारे में बात करते हैं तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी होती है तो इसके बारे में भी सोचिए अभी हम 10 सेकंड के बाद इसका भी आंसर बताते हैं आपको तो दिम अब सबसे बड़ी संख्या हम डाएं जा रहे हैं जो सबसे बड़ी संख्या होती है किहां सब के बारे में सोच रहे हैं किए पांसो के बारे में सोच रहे हैं पांसो भी नहीं है क्या आप एक लाग के बारे में सोच रहे हैं एक लाग भी नहीं है क्या आप एक करोण के बारे में सोच रहे हैं तो वो भी नहीं है एक करोण भी नहीं तो हम आपको बता दें कि सबसे बड़ी संख्या जो होती है उसको हम नहीं लिख सकते हैं सबसे बड़ी संख्या को हम नहीं लिख सकते हैं क्योंकि संख्या कोई अंत नहीं है तो हम लिख नहीं सकते हैं इसका आंसर हम क्या लिखेंगे लिख नहीं सकते हैं अगर हमसे कोई कहे कि बड़ी संख्या मताईए तो सबसे बड़ी संख्या हम लिख नही जिन्दगी हमारी जब तक हम लिखते रहें लिखते रहें तब यह संख्या बढ़ती रहें इसलिए सबसे बड़ी संख्या हम नहीं लिख सकते हैं यह में लिख सकते हैं तो इसका आंसर होगा इस लाकिल हम नहीं लिख सकते ठीक है इसके बारे हπό जानते थे चलिए मुष्चान नबर थी के बारें बाद करते हैं । प्रोस्ष नमर थी हैं तो सबसे पहले इसको करने के लिए एक लाख पहले लिखेंगे हम एक लाख लिख रहे हैं आप देखो एक लाख हो गया है कैसे पढ़ते हैं इकाई दहाई सैकड़ा हजार पिर दस हजार उसके बाद लाख एक लाख यानि एक लाख यह लिख गया है इंगलिस में पढ़ें सब्सक्राइब लाख तो इसमें हमको कितने जीरो होंगे या कितने सूने होंगे तो गिनिये काउंट करिए एक दो तीन चार पांच यानि एक लाख में कितने सूने होते हैं सब्सक्राइब या ये कितने जीरो होंगे एक लाख में पांच सूने होंगे या जीरो जिनको क खते हैं अगलिस में जीरो काईते हैं तो एक लाख में 5 वान करोड तो वनकरो प्रेम यहां एंप लिखेंगे पहले अब इसके लिए हमने जिसको लिख दिया तो हम कहें जाने कि यह सही है तो इसको पढ़ते हैं इकाई दहाई सेकड़ा हजार दस हजार लाक दस लाक और करोड यह वन करोड यह एक करोड हो गया इंगलिस में पढ़ें तो वांस ट्यांस हंड्रेड थाउजेंट टैन थाउजेंट लाक टैन लाक और करोड तो इस तरीके से हम पढ़ेंगे तो इसमें कितना सुन जीरो गिनिए एक दो तीन चार पांच छे साथ कितने हो गए पाहबने साथ हैं वाण टू त्फुर फाईव सेख्श सेभें यह इसमें हम सैबन जीरो होते हैं या साथ सुन्स होते थीक है तो यह हम जानगे कि यह स्में साथ सुन्स हो है अब देखेए तोला सामा गया है एक हजार में कितने सूनी होते सब्से पहले हम क्या करेंगे 1000 को लिखेंगे सबसे पहले हम 1000 को लिख देंगे एकाई दहाई सवयकडा हम के और हजार पर एक लिखा है इकाई दहाई सेकड़ा हजार एक हजार हो गया और इंगले से पढ़ेंगे तो वांस टैंस हंड्रेड थाउजंड तो इसमें कितने सुन्य आ गए कितने जीरों आ गए तीन आ गए तो इसलिए इस वीडियो को देखिए लाइक करिए अगर कोई इसमें और डिटेल में जाना चाहते हैं तो हमें कोमेंट करके बताइए असा करते की वीडियो आपको अच्छा लगा होगा आएसे मिलते हैं अगले मैत की स्रीज में तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत